नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, सरकार की तरफ से बहुत बड़ी एक अनाउंसमेंट हुई है और इस अनाउंसमेंट के बाद तीन स्टॉक ऐसे हैं जो Long Term Portfolio में मल्टी बैगर बन सकते हैं। ये ऑलरेडी Multibagger Stocks रहे हैं पिछले दो साल में अगर आप देखें तो, और ये जो थीम है ये तीनों ही स्टॉक एक सेगमेंट से जुड़े हुए हैं और तीनों ही स्टॉक के लिए एक ही थीम है, वो है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की। शायद आपके दिमाग में टाटा मोटर्स चल रहा होगा, राइट? <clears throat> बट नहीं, अगर आपके दिमाग में टाटा मोटर्स चल भी रहा है तो एक स्टॉक हो गया, बचे हुए दो का क्या हुआ? सबसे पहले आपको ये बता दूं मैं, ये जो थीम है ये लॉन्ग टर्म के हिसाब से है, यानी कि ये तीनों ही स्टॉक मल्टी बैगर बन सकते हैं। एक तो आपने गैस कर लिया टाटा पावर, बाकी के दो मैं बताऊंगा और फंडामेंटली कैसे हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले आपको ये समझना बहुत जरूरी है कि चल क्या रहा है, क्या कहा है सरकार ने ऐसा। पहले डिस्क्लेमर सुनिए, ये तीनों ही स्टॉक में से मैं किसी को भी होल्ड नहीं करता हूं और ना ही मैं आपको बाय रिकमेंडेशन दे रहा हूं, लेकिन ये तीनों ही स्टॉक हो सकता है आगे चल के इनमें से कोई मेरी पोर्टफोलियो में आ जाए या आपकी में आ जाए, या आप खरीद भी सकते हैं या बेच सकते हैं, वो आपके ऊपर है। रीजन सिर्फ एक है, आपको सिर्फ इतना दिमाग में बैठाना है कि इन तीनों में से सबसे ज्यादा मार्केट को कौन सा लीड कर सकता है, इन तीनों में से सबसे सस्ते वैल्यूएशन किसके हैं इस समय, किसमें ग्रोथ ज्यादा हो सकती है, और सबसे बड़ी बात, क्या इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को आगे चल के सक्सेस मिलेगी। बस अगर आपने इतना सोच लिया पैसा बन जाएगा। और ये सारा सोचना आसान काम नहीं है, आप फ्यूचर को प्रिडिक्ट करने जा रहे हो, बहुत मुश्किल है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं शुरुआत कहां से हो रही है। सरकार ने कहा है कि तीस हजार से लेकर पचास हजार जो इनकी डीजल बसेस हैं उनको ये इलेक्ट्रिक बसेस में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि लगभग लगभग आप ये कह सकते हैं पचास हजार बस जो है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनेंगी और इससे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इलेक्ट्रिक बसेस बनाने वाली कंपनीज को होगा फायदा। अब कौन सी है इलेक्ट्रिक बसेस बनाने वाली कंपनी, इसके बारे में समझने की कोशिश करते हैं। और ये भी मैं आपको साथ के साथ बता दूं दोस्तों कि ये जो पचास हजार का आंकड़ा अभी आ रहा है ना, इसको आगे चल के एक लाख भी किया जा सकता है, ऐसे भी आपके लिए कहीं ना कहीं हैंगिंग खबर है। तो अब आप समझ गए होंगे कि कितना बड़ा स्कोप है। सबसे पहले बताता हूं तीनों स्टॉक के नाम। पहला स्टॉक है टाटा मोटर्स, जो मार्केट को लीड करता है बसेस के मामले में। दूसरा स्टॉक है जेबीएम ऑटो, ये भी मार्केट में कहीं ना कहीं अच्छा खासा दबदबा बना के रख रखा है इसने ऑटो के, बसेस के मामले में। केवल बसेस दोस्तों, मैं व्हीकल्स कार या फिर बाइक की बात नहीं कर रहा, केवल बस। तो Tata Motors, JBM auto and Olectra green tech, ये तीन स्टॉक हैं जो आपके रडार पे रहने चाहिए।
इन्हीं तीन स्टॉक को सबसे बड़ा फायदा हो सकता है। अब मैं तीनों स्टॉक का परफॉर्मेंस आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सबसे पहले ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक लिमिटेड को देखें तो एक साल में इस स्टॉक ने अभी आपको 53% के रिटर्न्स दिए हैं, बट ये हकीकत नहीं है क्योंकि स्टॉक ऊपर में दोस्तों नौ सौ रुपए तक भी गया ये साढ़े नौ सौ तक, और अभी आपको 622 पे ट्रेड कर रहा है, यानी कि ऊपर से लगभग इस शेयर में आप देखें तो 30-32% की गिरावट ऑलरेडी हो चुकी है। दो साल की बात करें तो थोड़ा हकीकत सामने आएगी, 900% के रिटर्न कितने? 900, मल्टी बैगर है एक तरीके से। आप देखिए इकसठ रुपए वाला छह सौ बाईस रुपए पे ट्रेड कर रहा है, यहां से तो ये ऑलमोस्ट 1000% के रिटर्न्स हो गए। लेकिन अगर आप इसके हाइस को कंपेयर करें इसके लोस से तो लगभग 1300 के परसेंट के रिटर्न है। ये हो गई ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक के बारे में बात। नेक्स्ट जेबीएम ऑटो के बारे में मैंने आप सभी के साथ शेयर करा था, तो जेबीएम ऑटो 389 रुपीस के भाव पर इस समय ट्रेड करता हुआ दिख रहा है आपको। इसका भी हाई 674 का है, ऊपर से ये भी लगभग 40% डाउन है, लेकिन इसका भी आप अगर दो साल का चार्ट देखें तो ये लगभग सेवन हंड्रेड, आ, सॉरी, 350% के रिटर्न्स ऑलरेडी बना के दे चुका है। थोड़ा और बड़ा करूंगा ना चार्ट तो आपको और हकीकत दिखेगी। 2020 में इस स्टॉक ने लो लगाया था 47 का, तो वहां से इस स्टॉक में भी काफी बड़े रिटर्न्स आए हैं। और टाटा मोटर्स तो आप सभी को पता है। तो ये कुछ स्टॉक्स हैं जो आपके रडार पे रहने चाहिए। अगर आप मेरे से पूछे कौन सा बेस्ट है तो मैं आपसे कहूंगा टाटा मोटर्स को सब अच्छे से जानते हैं, वो तो बेस्ट है ही, लेकिन ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक पे जरा फोकस करना चाहिए क्योंकि दोस्तों इस कंपनी का काफ़ी अच्छा मार्केट शेयर है, मतलब मैक्सिमम शेयर जो है वो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि ईवी से बसेस से ही है, तो यहाँ आप फोकस में रख सकते हैं इस स्टॉक को। एंड हर डिप पे थोड़ा थोड़ा ही खरीदना है, एक साथ मत खरीदना अगर आपको लेना है तो। तो ये मेरी वीडियो होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.